हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains hindi पर। मेरा नाम है अंकुर बबेले और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं कक्षा दसवीं का अर्थशास्त्र। हम class 10th के अर्थशास्त्र के अंतर्गत आज बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर तीन के एमसीक्यू यानी कि बहुविकल्पी प्रश्नों पर। चैप्टर नंबर तीन का नाम है मुद्रा और साख। मुद्रा और साख के चैप्टर के जो आप वीडियो हैं या जो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है उन सब पर हम बात कर चुके हैं। आज हम इसके बहुविकल्पी प्रश्नों को लेकर आए हैं, बहुविकल्पी प्रश्न पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आप मैग्नेट ब्रेन्स जो है वो अपनी फ्री एजुकेशन के लिए जाना जाता है। आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना है। सभी वीडियोस आपको मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू तरफ। क्या कहता है हमारा पहला बहुविकल्पी या वस्तु, वस्तुनिष्ठ प्रश्न या पहला एमसीक्यू। सबसे पहला सवाल आपके सामने ये रहा, विभिन्न प्रकार के ऋणों के वर्गों का उल्लेख कीजिए, है ना। अलग अलग प्रकार के जो ऋणों के वर्ग हैं उनका हमें उल्लेख करना है। औपचारिक और अनौपचारिक ऋण के बारे में बात की जा रही है, साहूकारों का ऋण और व्यापारियों का ऋण, रिश्तेदारों का ऋण और दोस्तों का ऋण। तो ये क्या हो जाएंगे, किस किस प्रकार के ऋण हो जाएंगे? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि हम साहूकार और व्यापारी ये तो एक ही कैटेगरी के अंदर आएंगे, रिश्तेदार और दोस्त एक ही कैटेगरी के अंदर आएंगे। तो ऋण वर्ग जो हमने चैप्टर में पढ़े थे वो औपचारिक और अनौपचारिक के तौर पर पढ़े थे। औपचारिक का मतलब क्या है कि जब हम बैंक से, सहकारी संस्थाओं से उधार लेते हैं तो वो क्या हो जाएगा, औपचारिक। अनौपचारिक क्या है, तो चाहे हम रिश्तेदार से लें, चाहे साहूकार से लें, चाहे व्यापारी से लें, चाहे दोस्त से लें, किसी से भी लें, वो सब आपके अनौपचारिक हो जाएंगे। औपचारिक में ब्याज की दरें कम, अनौपचारिक में ब्याज की दरें ज्यादा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, सहकारी समितियां ग्रामीण परिवारों को कितना प्रतिशत ऋण उपलब्ध करा पाती हैं ना। सहकारी समितियां जो है वो ग्रामीण परिवारों को कितना प्रतिशत ऋण उपलब्ध करा पाती हैं, ये आपको बताना है। पच्चीस, सत्ताईस, तीस और तैंतीस प्रतिशत। तो कितना परसेंटेज करा पाती हैं, तो सत्ताईस प्रतिशत के आसपास ये ऋण उपलब्ध करा पाती हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, ऋण उधार क्या होता है? ऋण को जो कहते हैं उधार, मतलब उधार क्या होता है? ऋण से तात्पर्य एक सहमति से है जहां साहूकार कर्जदार को धन, वस्तुएं या सेवाएं मुहैया कराता है और बदले में भविष्य में कर्जदार से भुगतान करने का वादा लेता है। दुकानदारों से लिया गया उधार सामान, कंपनियों से लिया गया उधार सामान या उपरोक्त सभी। तो इसमें आपको बताना है क्या होगा ऋण। तो वास्तविकता में ऋण का मतलब यह होता है कि भाई हमने कोई चीज दी है, चाहे धन दिया हो, चाहे वस्तु दी हो, चाहे सेवाएं दी हो, और उसके बदले में हम भविष्य में कर्जदार जिसने लिया है उससे हम क्या करते हैं, भुगतान का वादा चाहते हैं, उसको हम ऋण कहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, जब दोनों पक्ष एक दूसरे से वस्तुएं खरीदने और बेचने पर सहमत हों तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, क्रेता विक्रेता, व्यापार या अर्थव्यवस्था। तो इसे क्या कहेंगे, ये कहलाएगा आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। हमारे पास टमाटर है, आपके पास गेहूं है। मैं टमाटर बेचना चाहता हूं, गेहूं खरीदना चाहता हूं। आप गेहूं बेचना चाहते हैं, टमाटर खरीदना चाहते हैं। तो क्या हो गई, दो आवश्यकताएं में, लेकिन दोहरी आवश्यकताओं का संयोग हो जाएगा, तभी फिर ये व्यापार आदान प्रदान हो पाएगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, ऋण के औपचारिक स्रोत क्या है, ये आपको बताना है। क्या क्या औपचारिक स्रोत होंगे? तो ऋण मतलब क्या हो गया, बैंक व सहकारी समितियां, साहूकार व व्यापारी, मालिक व रिश्तेदार या उपरोक्त सभी। तो ऋण के औपचारिक स्रोत जो हैं वो हमने बात करी थी कि औपचारिक मतलब बैंक या सहकारी समितियां जो होंगी वो औपचारिक होंगी। बाकी सभी क्या है, ये साहूकार, व्यापारी, मालिक, रिश्तेदार, ये सब क्या है आपके, ये आपके अनौपचारिक स्रोत है। वर्ष 2003 में भारत में ग्रामीण परिवारों को सबसे अधिक ऋण कहां से प्राप्त होता था? साहूकारों से, व्यापारी से, रिश्तेदार और दोस्त से या व्यवसायिक बैंक से? तो ये आपको बताना है, आपने टेबल फॉर्म में पढ़ा होगा, हमने एक पाई चार्ट लगाया था। तो ये क्या हो गया, साहूकार से लगभग 33% के आसपास आपको याद होगा, तो 33% के आसपास साहूकारों से प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, व्यवसायिक बैंक ग्रामीण परिवारों को कितना प्रतिशत ऋण उपलब्ध करा पाते हैं ना? व्यवसायिक बैंक जो है वो ग्रामीण परिवारों को कितना प्रतिशत ऋण उपलब्ध करा पाते हैं, ये आपको बताना है। तो सही जवाब क्या होगा इसमें से, 25% के आसपास ये ऋण उपलब्ध करा पाते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा को विनिमय के माध्यम के रूप में इस्तेमाल करने की वैधता प्रदान करता है? कौन करता है मुद्रा को विनिमय के माध्यम में? तो मुद्रा जारी कौन करता है, तो ये भी बात आ जाएगी। तो क्या भारतीय रिजर्व बैंक, स्वयं सहायता समूह, केंद्रीय सरकार या भारत का राष्ट्रपति, इनमें से बताना क्या है। तो रिजर्व बैंक जो है वो मुद्रा को विनिमय के माध्यम के रूप में स्वीकार करने की वैधता प्रदान करता है। केंद्र सरकार की तरफ से करेगा, लेकिन करता कौन है, भारतीय रिजर्व बैंक। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, वस्तुओं और सेवाओं के बदले में लोगों द्वारा सामान्य रूप से स्वीकार की जाने वाली, है ना, की जाने वाली को कहा जाता है, क्या कहलाती है कि वस्तुओं और सेवाओं के बदले में लोगों द्वारा सामान्य रूप से स्वीकार की जाने वाली जो चीज है उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है मुद्रा, विनिमय, साख और ऋण। तो क्या कहलाती है, मुद्रा कहलाती है, मुद्रा को स्वीकार करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला है प्रश्न नंबर दस, औपचारिक स्रोत अभी भी ग्रामीण परिवारों की कुल ऋण जरूरतों का, है ना, कुल ऋण जरूरतों का कितना प्रतिशत पूरा करते हैं? बयालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत, अड़तालीस प्रतिशत या पचास प्रतिशत? तो इसका सही जवाब क्या लिखेंगे, पचास प्रतिशत के आसपास पूरा करते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, औपचारिक ऋण सबसे अधिक किस वर्ग के लोगों को मिलता है? गरीब परिवार, अमीर परिवार, कम संपत्ति वाले परिवार और समृद्ध परिवार, किस परिवार को मिलता है? औपचारिक ऋण सबसे अधिक किस वर्ग के लोगों को मिलता है? गरीब, अमीर, कम संपत्ति वाले या समृद्ध परिवार, किसको मिलता है? तो हमें बताना है किसको मिलेगा यहां पर। तो आप देखेंगे यहां पर औपचारिक ऋण सबसे अधिक किसको मिलता है, तो समृद्ध परिवार, आ, अमीर परिवार को मिलता है। समृद्ध को उससे कम मिलता है, गरीब को और कम मिलता है, कम संपत्ति वाले को मिलता ही नहीं। तो आप देख, आप गरीब को मिलता ही नहीं है, फिर आ, फिर मिलता है किसको, कम संपत्ति वाले को, फिर मिलता है समृद्ध परिवार को, सबसे अधिक मिलता है अमीर परिवार को। नब्बे प्रतिशत के आसपास हमने देखा हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, शहरी क्षेत्रों के निर्धन परिवारों के कर्जों को पचासी प्रतिशत जरूरतें किस स्रोत से पूरी होती हैं? तो किस किस स्रोत से पूरी होती हैं? औपचारिक स्रोत, अनौपचारिक स्रोत, स्वयं सहायता समूह या उपरोक्त सभी। तो अनौपचारिक स्रोत से शहरी जो निर्धन है वो भी अपनी जरूरतों को पूरा करते हैं।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, ऋण की शर्तें कौन सी होती हैं? ब्याज दर, आवश्यक कागजात और भुगतान के तरीके, समर्थक ऋण आधार। इन सबको मिलाकर हम क्या कहते हैं? इन सबको मिलाकर हम कहते हैं ऋण की शर्तें। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, या चौथा जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, समर्थक ऋण आधार के उदाहरण बताइए। कर्जदार की भूमि, मकान, गाड़ी, पशु बैंक, पशु या बैंक में जमा राशि या उपरोक्त सभी। तो जब आप किसी को भी जमानत के रूप में रख सकते हैं, जमीन को भी रख सकते हैं, मकान को भी, गाड़ी को भी, जानवर को भी और बैंक में जमा राशि को भी, तो उपरोक्त सभी क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऋण आधार का मतलब क्या है? जमानत के रूप में दी जाने वाली जो चीज होती है उसको हम ऋण आधार कहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, भारत में बैंक जमा का कितने प्रतिशत भाग नकद के रूप में अपने पास रखती है? दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस। तो हमने देखा था कि बैंक को कुछ भाग नगद के रूप में रखना पड़ता है, जो भी जमा होता है तो कितना रखना पड़ता है, जो भी बैंक में जमा है उसका पंद्रह प्रतिशत तक इनको अपने पास रखना पड़ता है। स्वयं सहायता समूहों में बचत ऋण क्रियाओं के संबंध में अधिकतर निर्णय किसके द्वारा लिए जाते हैं? तो स्वयं सहायता समूह में जो निर्णय है वो कौन लेगा? बैंक लेगा, सदस्य लेगा, गैर सरकारी संगठन लेगा या साहूकार लेंगे। तो सदस्यों के द्वारा ही निर्णय किए जाएंगे। जो स्वयं सहायता समूह के सदस्य हैं वही निर्णय लेंगे, ऋण कैसे देना है, कैसे वसूलना है, क्या शर्तें होंगी, सब कुछ वही निर्णय लेते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, उस प्रणाली का नाम बताएं जिसमें आवश्यकताओं का दोहरा संयोग एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है। विनिमय प्रणाली, मुद्रा अर्थव्यवस्था, वैश्विक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वस्तु विनिमय प्रणाली या जो विनिमय प्रणाली होती है इसके अंतर्गत आपको दोहरी आवश्यकताओं के मांग की जरूरत होती है कि दोहरी आवश्यकताएं जो होती है उनकी आवश्यकता होती है किसमें? विनिमय विनिमय प्रणाली के अंतर्गत। प्रश्न नंबर अठारह पर बात करेंगे, बैंक ऋण नहीं देते हैं छोटे किसानों को, हाशिए के किसानों को, उद्योगों को, बिना समर्थक ऋण आधार या आवश्यक कागजात को। जिसके पास ये सब नहीं होगा उसको नहीं देंगे। समर्थक ऋण आधार चाहिए, कागजात चाहिए, अगर ये नहीं है तो फिर इनको ऋण नहीं मिलेगा। अनौपचारिक क्षेत्र की साख में किसे ऋण लेना शामिल है ना, किससे ऋण लेना शामिल है? तो अनौपचारिक साख में साहूकार से ले सकते हैं, स्वयं सहायता समूह से या सहकारी समितियों से या बैंक से। ये सब क्या आ जाएंगे आपके औपचारिक स्रोत के अंदर आ जाएंगे। किसमें आ जाएंगे? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो आंसर हो जाएगा साहूकार। साहूकार को हमने देखा था, साहूकार, जमींदार, दुकानदार, व्यापारी, दोस्त, ये सब क्या है? अनौपचारिक क्षेत्र से ऋण देने वाले लोग हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्लियर? चले अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, प्रारंभिक काल में भारतीय, मतलब हम लोग किन वस्तुओं का, हम लोग मतलब आप नहीं थे, हमारे पूर्वज पूर्वज की बात कर रहे हैं, तो किन वस्तुओं का मुद्रा के रूप में प्रयोग करते थे? तो प्रारंभिक काल में जब मैंने आपको मुद्रा के विकास के बारे में थोड़ी सा बताया था तो हम किसका किसका करते थे? तो शुरुआत हमने करी थी जानवरों से, फिर हम खेती करने लगे थे, इसका उपयोग करने लगे थे, फिर हम सोने चांदी का उपयोग करना स्टार्ट कर दिया था, फिर तांबे के सिक्के बनाए थे, मतलब कि क्या हो गया, सभी चीजों का उपयोग करते थे। तो सभी सही जवाब क्या हो जाएगा? तो बोले सर सही जवाब तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। स्टार्टिंग जानवर से, फिर अनाज से, फिर सोना चांदी और तांबा, इन सब का हमारे जो पूर्वज हैं उनने उपयोग किया है मुद्रा के रूप में।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 21, भारत में रुपए के प्रयोग को वैधता कैसे प्रदान की गई है? कानून द्वारा, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा, विश्व बैंक द्वारा और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा। भारत में रुपए के प्रयोग को जो वैधता कैसे प्रदान की गई है तो आपको बताना है किनके द्वारा। तो भारत में भारतीय कानून के द्वारा मिलेगी ना, तो भारत के कानून के द्वारा मुद्रा को जो है वो वैधता प्रदान की गई है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 22, औपचारिक स्रोतों की कार्य प्रणाली पर कौन निगरानी रखता है, यह बताना है। भारत सरकार रखती है, भारतीय स्टेट बैंक रखता है, भारतीय रिजर्व बैंक रखता है या योजना आयोग रखता है। तो हमने पढ़ा हुआ है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो होता है, भारतीय रिजर्व बैंक, वो औपचारिक स्रोत जो बैंक है, सहकारी समितियां हैं, इनकी कार्य प्रणाली पर नजर रखता है। तो ऑप्शन नंबर डी सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 23, बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक की स्थापना कब और किसके द्वारा हुई थी? तो मोहम्मद कुरैशी के द्वारा, मोहम्मद आरिफ के द्वारा, मोहम्मद यूनुस के द्वारा, मोहम्मद राशिद अलवी के द्वारा। तो आपको याद रखना है कि प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस जो हैं उनके द्वारा स्थापित की गई थी। 1970 में बैंक स्थापित होती है। इनका कहना था कि छोटे छोटे कर्जे अगर छोटे लोगों को दिए जाएंगे तो ये बड़े कारनामे कर सकते हैं, बड़े चमत्कार कर सकते हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। 1970 1970 में प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस के द्वारा की गई। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 24, वस्तु विनिमय प्रणाली की असुविधा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की कमी, विभाज्यता की कमी, संपत्ति जमा करने में मुश्किल, विनिमय के माध्यम के रूप में धन की उपलब्धता। कौन सा सही नहीं है वो बताना है। तो सही वस्तु विनिमय के मामले में क्या है कि भाई दोहरे संयोग की कमी हो जाती, कई बार नहीं मिल पाता है। विनिमय के माध्यम में धन की उपलब्धता, अगर धन होता तो फिर ये क्यों होता है, वस्तु विनिमय क्यों करते? तो फिर क्या हो गया, कौन सा सही नहीं है वो बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, वो सही हो जाएगा, है ना। तो चौथा नंबर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 25, मांग जमा क्या है? हमने पढ़ा था कि जब हम जमा करते हैं बैंक में तो उसको हम मांग जमा कर कहते हैं। बैंकों में जमा धन को मांग जमा कहा जाता है क्योंकि यह धन मांग के द्वारा निकाल सकते, वाउचर भरा पैसा निकालें। बैंकों से जो कर्ज लिया जाता है वो मांग जमा। बैंकों में व्यापारियों द्वारा जमा की गई फिक्स डिपॉजिट या उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही होगा। बैंकों में जो हम धन जमा करते हैं उसको हम मांग जमा कहते हैं क्योंकि वह धन मांग के द्वारा आप निकाल सकते हैं। क्लियर। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 26, ऋण के औपचारिक स्रोतों में शामिल नहीं है। बैंक, सहकारी समिति, नियोक्ता और निम्न में से कोई नहीं। तो औपचारिक स्रोतों में जो हम बात करें कि बैंक तो औपचारिक स्रोत है, सहकारी समिति औपचारिक स्रोत है, नियोक्ता मतलब जो एम्प्लॉयर है, जो नौकरी देता है, वो औपचारिक स्रोत में शामिल नहीं है। ये अगर इससे कर्जा लेंगे भी तो ये अनौपचारिक होगा, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 27, मुद्रा का निर्गमन किसके द्वारा किया जाता है? चार ऑप्शन है, भारतीय रिजर्व बैंक, भारत के राष्ट्रपति, वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री। मुद्रा का निर्गमन किसके द्वारा करते हैं? तो कौन निकालता है मुद्रा, मतलब ये हो गया। तो इसमें जो मुद्रा जारी कौन करता है, तो वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जारी की जाती है।
अगला प्रश्न है कि भारत में करेंसी नोट जारी करने का एकाधिकार किसे प्राप्त करते हैं? तो ये दोनों प्रश्न मिलते जुलते हैं लेकिन भाषा बदल गई है, इस कारण से आपको बताया गया एकाधिकार किसे प्राप्त है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को, पंजाब नेशनल बैंक को या बैंक ऑफ बड़ौदा को। तो आप बताएंगे किसको? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो नोट जारी करती है। नोट जारी करने पर सिर्फ अधिकार किसका है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। अगला प्रश्न है कि स्वयं सहायता समूह में बचत और ऋण संबंधी अधिकतर निर्णय लिए जाते हैं किसके द्वारा? बैंक द्वारा, सदस्यों द्वारा, गैर सरकारी संस्था द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो ऋण संबंधी निर्णय कौन लेगा? सदस्यों के द्वारा लिए जाते हैं। ये हमारे एमसीक्यू कंप्लीट हो गए। आप सभी लोग जानते हैं कि मैग्नेट ब्रेन्स दो चीजों के लिए जाना जाता है, एक तो मुफ्त शिक्षा और दूसरा हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए। मतलब यहां पर जो वीडियो मिलते हैं उनमें क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज नहीं करते और ये सभी वीडियो आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलते हैं, आपसे किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लेते। मतलब कुछ खरीदना नहीं है, कोई कूपन आपको लगाना नहीं है, सभी वीडियो आप हंड्रेड परसेंट देखें। हम क्या क्या पढ़ाते हैं तो आप देखेंगे कि हमारे ये टॉप कोर्सेस हैं, सीबीएसई का स्कूलिंग, फिर इसके बाद एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूईटी, आईआईटी, नीट, ये सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब यहाँ के जो वीडियो है आपको बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध कराए जाते हैं, आपको कोई पेमेंट यहाँ पर देना नहीं है, किसी प्रकार का आपको खर्चा यहाँ पर करना नहीं। सभी वीडियो आप देख सकते हैं हमारे कौन कौन से प्लेटफॉर्म पर, तो यूट्यूब के ऊपर, हमारी वेबसाइट W W W dot magnet brains dot com पर और हमारे एप्लीकेशन पर जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। तो यहां पर आप देखिए, अपनी पढ़ाई को बढ़ाइए, आनंद लीजिए। और आप हमसे जुड़ सकते हैं अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंस्टा पर, टेलीग्राम और ट्विटर पर। ये वीडियो आप देख रहे हैं मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी चैनल पर, तो आप उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं, आपके कोई डाउट है तो उनको भी आप वहां पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।